जो ये सीधी की घटना हुई है उसने पूरे मद्यप्रदेश को देश भर में कलंकत किया है कि आदेबासी समाज जो मद्यप्रदेश में सबसे अधिक है उनकी के हालात है और आज जिले जिले से ये सूचना पिछले दो, तीन, चार, पांचे मैने में कहीं घसीट-घसीट के, गाड़ी से बांद-बांद के इनको घसीटना, कहीं जिन्दा गाड़ देना मैं तो कहता हूँ केवल 10 प्रतिशत ऐसी घटनाएं सामने आती है ये उजागर होती है, ये आज 18 साल बाद ये कानून विवस्ता अपने प्रदेश में है ये निया है हमारे आदिवासी भाईयों के साथ, हमारे कमजोर बर दलिच सबाद के साथ ये आज पूरा प्रदेश देख रहा है, और शिवराज सिंग जी जित्ती नाटक नौटंकी कर लें और अपना पाप, 18 साल का पाप दोने का प्रयास करें नहीं दोने नहीं दोलता अगर उनकी सच्ची आत्मा होती, वो यो कैमरा बुला के वो नहीं दिखाते उनको मतलब कैमरा से था, ये कैमरा की नौटंकी इन्होंने 18 साल कर लिए, अब ये चलने वाली नहीं है शिबराज सिंग जी सोचते हैं कि आदिवासी समाज माफ कर देगा, आदिवासी समाज कभी नहीं माफ करेगा कि वो परिचत हैं कि किस प्रकार की घटना है, ये तो एक घटना है, मैं तो कह रहा हूँ, ये दस प्रदिश्चत ऐसी घटना है सामने आती है आधिवासी समाज देख कभी माफ नी करेगा ये दित्ते भी पैर दुलबा लें दित्ते भी कैमरा साम ले लगवा दे जिसकी आत्मा जिसका मन साफ होता है वो ये कैमरा से नहीं करते हैं हम ये मामला उठाएंगे उठाने की क्या आवशक्ता है पूरा देश देख रहा है ये तो राष्ट्रिय एक खबर बनेगे प्रलोबन दे रहे हैं ये सब रिकॉर्डड है ये सब नाटक नाटकी अपना पाप साफ करने के लिए ये बात साफ हो गए ये कि आरोपी कौन है और ये कहां जहां ये घटना हुई है आरोपी कौन है इसमें कोई हमें देखने की आवशक्ता है इन्होंने यही समिती बनाएगी यही कैमरा की नोटकी करेगी और ये इनको तब क्लिंचेट देदेंगे राटपाल से मुलकात तरहें इसमेने पर आप ये हमारी पार्टी चाह करेगे इसमेस करें है कर दूआ